नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सब लोग। तो फाइनली हमारे बिटकॉइन ने आज पचास हजार का मार्क जो है वो टच कर लिया। अब देखिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसके अंदर मैं कुछ ऐसी बारीकियां डिस्कस करने वाला हूं मार्केट से लेके जो कि आप लोगों को नहीं पता डेफिनेटली। और प्लीज़ थोड़ा सा टाइम दीजिएगा वीडियो को, आप लोगों को सब कुछ समझ में आएगा। Shiba Inu को पर्सनली यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा, वो यहाँ पे थोड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम देखते हैं बिटकॉइन को, तो बिटकॉइन आ चुका है फिफ्टी थाउजेंड ट्वेंटी वन के आसपास अभी चल रहा है जब मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। एक चीज़ नोट करिएगा, फिफ्टी थाउजेंड और उसके ऊपर ये जहाँ पे ये मैंने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन बना रखी है फिफ्टी थाउजेंड ट्वेंटी टू, ये वो मार्क है फिफ्टी थाउजेंड ट्वेंटी टू से लेके फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टी वन के आसपास। यदि इसको ये ब्रेक करके अपसाइड मोमेंट ले लेता है, जो कि अभी तो हमको नजर आ रहा है बिल्कुल। यदि मैंने यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हो वन वीक का मैंने कैंडल यहाँ पे फ्रेम खोल रखा है और इसको आप चेकआउट करें तो ये ऑलरेडी इसने क्रॉस आउट कर दिया है। लेकिन ये हमको ग्रीन कैंडल ना बड़ी चाहिए अब थोड़ी, ऐसे छोटी मोटी कैंडल नहीं चाहिए। जैसे ये काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल आई है, नीचे आप वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम बहुत नेक्स्ट लेवल की वॉल्यूम आ रही है। और यहाँ पे ये कप एंड हैंडल पैटर्न था, ये इसको ब्रेक कर चुका है ऑलरेडी। और इसको ब्रेक करने के बाद जो मेरा इसका नेक्स्ट टारगेट है वो बहुत बड़ा टारगेट होने वाला है और वो लगभग आप देख सकते हो one hundred forty four percent upside movement होगा यहाँ से बिटकॉइन का। लेकिन हमको क्या चाहिए, हमको केवल बिटकॉइन चाहिए नहीं, हमको चाहिए ऑल्ट सीजन इंडेक्स में कुछ मूवमेंट होना चाहिए। वो नहीं होगा तब तक हमारा फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि हमारे जो पैसे लगे हैं वो ऑल्ट्स के अंदर पैसे लगे हैं और ऑल्ट्स में मुझे पता है मेजोरिटी जितना भी लोगों का पैसा है वो ऑल्ट्स के अंदर लगा हुआ है। अभी आप देखोगे कुछ न्यूज़ भी इंपॉर्टेंट है, वो भी डिस्कस करूंगा, लेकिन पॉइंट यहाँ पे ये आ जाता है कि क्या ये यहाँ से मूवमेंट रहेगा। देखिए मेरी अभी एंट्री होने वाली है बिटकॉइन के अंदर, हो चुकी है ऑलरेडी, मैं सही बताऊं तो बिटकॉइन के अंदर मेरी ऑलरेडी एंट्री हो चुकी है। और मेरा जो यहाँ पे फर्स्ट स्टॉप लॉस है, मैंने बहुत छोटा स्टॉप लॉस रखा है, वो है तकरीबन फिफ्टी थाउजेंड के आसपास का स्टॉप लॉस। फिफ्टी थाउजेंड से थोड़ा सा नीचे भी है, एक दो अलग अलग स्टॉप लॉस मैंने लगा रखे हैं जो कि मैं आपको टेलीग्राम पे डिस्कस भी कर दूंगा। टेलीग्राम की आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगी, उसके अंदर चले जाना, बिल्कुल फ्री है, कोई आपको एक पैसे कहीं पे भी देने की आवश्यकता नहीं है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो यार, उससे थोड़ा सा मोटिवेशन जरूर मिलता है। चलिए, और बाकी I hope like तो आपने कर ही दिया होगा वीडियो के अंदर। अब यहाँ पे देखिए मैं बीटीसी की बात कर चुका हूँ, बीटीसी के अंदर बहुत तगड़े लेवल का मूवमेंट आ चुका है। बीटीसी डोमिनेंस इंडेक्स को भी हमको चेक करना पड़ेगा। डोमिनेंस की भी देखिए सेम हालत है, ये भी अपने कप एंड हैंडल पैटर्न को यहाँ पे ब्रेकआउट करके मूवमेंट अपसाइड का ले चुका है, लेकिन हमको ये नहीं चाहिए था। पॉइंट यहाँ पे ये है ना कि हमारे जो ऑल्ट्स है ना वो मूवमेंट कब करते हैं। यदि आपने पास्ट हिस्ट्री को जितना देखा होगा, बीटीसी एक स्टेबल रेंज में आ जाना चाहिए। अब यदि ये 53 को देखिए, ये ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है, 52.49 का इसका एक रेजिस्टेंस जोन था जो कि इसने ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है। मार्केट डोमिनेंस इंडेक्स की बात कर रहा हूं मैं, बीटीसी के, यानी कि हमारे बिटकॉइन का, उसको इसने ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है, वहां से अपसाइड मूवमेंट हो चुका है। लेकिन यहाँ पे हमको क्या चाहिए, इसी रेंज में ये चलता रहे कुछ दिनों तक। यदि ये अगले 10-15 दिनों तक इस रेंज में चला गया, यानी कि बिटकॉइन एक फिक्स एरिया में फ्लोट करता रह गया, तो मान के चलिए आप लिख के ले लीजिए कि अपने ऑल्ट कॉइन्स बढ़ने वाले हैं और बहुत नेक्स्ट लेवल पे बढ़ने वाले हैं। और शुरुआत कहाँ से होगी, वो इथीरियम से स्टार्टिंग होने वाली है। इथीरियम होगा, उसके बाद में जो लार्ज कैप कॉइन्स हैं, फिर बाद में मीडियम कैप है, उसके बाद में स्मॉल कैप है, तो उस तरीके से चलेगा। मीम टोकन्स में टाइम लगेगा, लेकिन कुछ अलग मीम टोकन्स भी मेरे नज़रों में हैं, वो भी आपके साथ में मैं डिस्कस ज़रूर करूंगा, क्योंकि जब भी ऐसा टाइम आता है ना, मीम टोकन्स बहुत नेक्स्ट लेवल फ्लाई करते हैं। अब मैं बात करता हूँ Shiba Inu के ऊपर, उसके बाद में एक न्यूज़ है उसको भी ज़रूर आप सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी। Shiba Inu की जहाँ तक बात है, कितने लोग पहले तो होल्ड करते हो, नीचे एक बार कमेंट में ज़रूर बताना कितनी होल्डिंग है आपके पास, क्योंकि ये वो टोकन है जिसकी अभी पहले एक न्यूज़ आई थी एलोन मस्क की तरफ से भी, तो कहीं ना कहीं Shiba Inu के अंदर बैक एंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही है जो कि अभी फ्रंट हैंड में आई नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा हमको वक्त लगेगा ज़रूर, लेकिन यदि होल्डिंग करते हो तो होल्डिंग बना के रख सकते हो। बाकी नई एंट्री जहां पे चार्ट्स हमको शो कर रहे हैं वो एंट्री आपको दिखा देता हूँ। एक इसके अंदर मैंने एंट्री ली है छोटी सी, क्योंकि यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस भी बहुत छोटा है, तकरीबन दस परसेंट का मेरा स्टॉप लॉस है। वैसे तो दस परसेंट बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ठीक है फिर भी, क्योंकि यहाँ पे one is to two ratio के अंदर प्रॉफिट हो सकता है, यानी कि दोगुना प्रॉफिट हो सकता है और सिंगल नीचे मुझे लॉस हो सकता है। तो उस तरीके से मैं चल रहा हूँ। अभी वीकली कैंडल के हिसाब से बता रहा हूँ, यदि आप और छोटे कैंडल फ्रेम में देखोगे ना तब तो आपको और भी अच्छी एंट्रीज मिलेगी डेफिनेटली, वो भी मैं आपको शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। लेकिन वीकली में क्योंकि मैं थोड़ा सा मेजरली क्या होता है ना, मेरा जो तरीका होता है वे ऑफ ट्रेडिंग वो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म कह सकते हो, क्योंकि क्रिप्टो के अंदर वीकली भी एक लॉन्ग टर्म ही मान लो, वीक एक हफ्ता मतलब बहुत बड़ा एक टाइम फ्रेम होता है, तो उस हिसाब से लेने का अभी सही लग रहा है मुझे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि वन पॉइंट, ये देखिए ज़ीरो पॉइंट फोर या फाइव जीरोस के बाद में एक सौ दस के आसपास ये एक स्टॉप लॉस है। देखिए मैं सिंपल सी बात बताऊं तो Shiba Inu के अंदर आपको एंट्री लेनी है तो एग्जैक्ट पॉइंट तो बहुत नीचे है, जो कि मुझे लगता नहीं है अभी आएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स के आसपास है, उसमें टाइम लगेगा। लेकिन एक एंट्री है ज़ीरो पॉइंट एट फोर फोर के पास में, इस एंट्री को आप बना सकते हो और यहाँ से थोड़ा लॉन्ग टर्म प्ले करना चाहते हो ना तो कर सकते हो, ठीक है। तो ये अपनी एंट्री होगी, बाद में निकल भी जाना, यदि ज़ीरो पॉइंट वन वन के आसपास आता है तो निकल भी जाना, ठीक है। तो ये एक वैल्यू याद रखना। बाकी Shiba Inu के अंदर और कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी डेफिनेटली आपके साथ में मैं डिस्कस करूंगा। ऑल्ट कॉइन सीजन इंडेक्स की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, तो अभी बहुत टाइम है, बहुत टाइम मतलब मैंने आपको क्या कहा कि डोमिनेंस एक स्टेबल हो जाना चाहिए, बिटकॉइन स्टेबल हो जाना चाहिए, अपने ऑल्ट्स बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, कहीं नहीं जाने वाले। तो ये चीज़ है, अभी सैंतालीस के आसपास है। ऑल्ट सीजन इंडेक्स आता है सेवेंटी सेवेंटी फाइव के ऊपर की साइड में, तो ये आपको याद रखना है। तो अभी टाइम ज़रूर लग सकता है, लेकिन थोड़ा सा भी स्टेबलाइज हो गया ना मार्केट तो फिर ऑल्ट सीजन आने से कोई रोक नहीं पाएगा। बाकी एक न्यूज़ है मेजर, जो कि अपनी एक्सपर्ट यहाँ पे जितने भी हैं नाइजीरिया के अंदर, वो चाहते हैं कि एसेट जितने भी अपने क्रिप्टो एसेट्स हैं उनके ऊपर कहीं ना कहीं रूल्स एंड रेगुलेशन आने चाहिए, और जो कि अच्छी बात है। देखिए छोटे छोटे नेशंस जैसे ट्राई अप कर रहे हैं इन चीज़ों को लेके, ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है लॉन्ग टर्म के हिसाब से यदि हम देखें तो। जैसे इंडिया में अपने बाइनेंस और ये बाकी जितने भी बड़े बड़े क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं उनको ब्लॉकआउट कर दिया है, तो कहीं ना कहीं ज़रूरी भी है यदि हम लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें, क्योंकि जब तक रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं आएंगे तब तक क्लैरिटी ऑफ थॉट नहीं आती है माइंड के अंदर, और वो चाहिए डेफिनेटली यदि आप एक थोड़ा सा लॉन्ग टर्म विजन रखते हो क्रिप्टो मार्केट के अंदर। तो चलिए फिर इन्हीं बातों के साथ में आपका क्या व्यू पॉइंट है कमेंट में ज़रूर बताना। मार्केट को लेके पचास हज़ार तो हमने क्रॉस कर दिया है, बीटीसी ने इतने टाइम बाद में पचास हज़ार क्रॉस किया है ना, मतलब मज़ा आ रहा है आज के दिन में, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस करना बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है। अभी फिर से फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास आ गया है, forty nine thousand nine hundred ninety के आसपास, यानी कि तकरीबन पचास हज़ार ही है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि ये पचास हज़ार को मतलब वहीं पे रहे कुछ दिनों तक, ऐसा नहीं कि वो नीचे गिर गया वापस से फोर्टी एट आ गया, फोर्टी सेवन आ गया, फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए फिर इन्हीं कुछ बातों के साथ में मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।